हेलो दोस्तों, आज हम बेसन और आलू से बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी सब्जी बनाएँगे। इससे पहले इसे आपने ना कभी बनाया होगा और ना ही खाया होगा। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सब्जी बनती है। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बॉल में एक कटोरी जितना बेसन लिया है और इसके बाद हमने इसमें आधा चम्मच के करीब नमक डाला है, आधा चम्मच के करीब यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाली है और आधा चम्मच के करीब यहाँ पर हल्दी पाउडर डाली है। एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है और एक चम्मच के जितनी यहाँ पर अजवाइन डाली है। एक चम्मच कस्तूरी मेथी डाली है और लास्ट में हमने यहाँ पर एक चम्मच के जितना यहाँ पर ऑयल डाला है। अब इसके बाद हमने यहाँ पर एक उबला हुआ आलू लिया है। इसे हम ग्रेटर में इस तरीके से अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। इसमें ग्रेट करने से बहुत ही अच्छी तरीके से कद्दूकस हो जाएगा और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहेंगे। मैंने इसमें एक ही आलू डाला है, आप चाहें तो दो आलू भी डाल सकते हो। इसमें बेसन और आलू का दोनों का ही बहुत ही गजब का टेस्ट आता है। तो ये देखिए, आलू ग्रेटर में अच्छे से ग्रेट हो चुका है। इसे हम तब तक अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक ये सारी चीज़ें अच्छे से आपस में मिक्स ना हो जाएँ। वैसे तो ये आलू के ही मॉइस्चर से अच्छे से बाइंड हो जाएगा, लेकिन आपको इसको थोड़ा गूंथने में दिक्कत हो तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो। और इसमें हमने ऑयल डाला है तो ये देखिए हाथों में बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं, बहुत ही आसानी से ये अच्छे से बाइंड हो जाएगा। इसे हमको अच्छे से गूंथ लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर ये हमारा बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट सा डो बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसे 10 मिनट तक लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे और अपनी अगली तैयारी करेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक मिक्सर जार लिया है और उसमें आठ से नौ मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज डाली है और सात से आठ लहसुन की कलियाँ डाली है। अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे बढ़िया से बारीक पीस लेंगे। तो ये देखिए, लहसुन और प्याज का बढ़िया सा फाइन पेस्ट बनके रेडी हो चुका है। अब हम इस प्याज और लहसुन के पेस्ट को एक अलग कटोरी में निकाल लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हम सारे पेस्ट को एक अलग कटोरी में निकाल लेना है। यहाँ पर आप जितनी ज़्यादा प्याज डालोगे, उतनी ही बढ़िया ग्रेवी बनके तैयार होगी। इसलिए प्याज यहाँ पर हमने थोड़ी सी ज़्यादा डाली है। अब इसके बाद उसी जार में हम दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर डालेंगे। एक हरी मिर्च डाली है और दो इंच के करीब हमने यहाँ पर अदरक के टुकड़े डाले हैं। और यहाँ पर लास्ट में हमने थोड़ी सी फ्रेश हरी धनिया डाली है। अब हम इसका ढक्कन लगाकर बढ़िया से इसका फाइन पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हमने इसे बढ़िया तरीके से पीस लिया है। यहाँ हमारा अदरक, टमाटर, धनिया, मिर्ची का बढ़िया सा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। इसे भी एक अलग कटोरी में निकाल लेना है और अब हम करेंगे अपनी अगली तैयारी। अब हमने जो बेसन का डो रेस्ट करने के लिए रखा था, उसे हम हाथों की हेल्प से बढ़िया से अच्छे से मसल लेंगे। तो ये देखिए, बढ़िया तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसकी छोटी छोटी इस तरीके से लोई तोड़ लेंगे। आपको भी इसकी सारी इसी तरीके से अच्छे से लोई तोड़ लेना है। ये जो हम सारी लोई तोड़ रहे हैं, वो एक ही साइज़ की होनी चाहिए। मतलब छोटी बड़ी नहीं होनी चाहिए, सारी सेम साइज़ की होनी चाहिए। तो ये देखिए, हमने सारे डो की लोई तोड़ ली है।
अब हम अपने हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे और एक लोई लेंगे और इस तरीके से इसे गोल शेप देकर इसे अच्छे तरीके से चपटा कर लेंगे और अपने हाथों की हथेलियों पर इसी तरीके से बढ़िया तरीके से इसे पतला पतला फैला लेंगे। देखिए जिस तरीके से इसे मैंने फैलाया है उसी तरीके से आपको भी इसे फैला लेना है अच्छे से। अब हम इसका बढ़िया तरीके से अच्छे से इसे रोल रोल करेंगे और इसका अच्छे से एक रोल बना लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर यह हमारा कितना बढ़िया तरीके से अच्छे से रोल बन चुका है। इसी सेम तरीके से हम बाकी सारे रोल भी बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने फिर से एक लोई ली है और उसे बढ़िया तरीके से अच्छे से चपटा कर लिया है और इसी सेम तरीके से हमने यहाँ पर दूसरा रोल भी बना के तैयार कर लिया है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा ये बढ़िया सा रोल बन के तैयार हो चुका है। इसी सेम प्रोसेस से हम बाकी सारे रोल्स भी बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने बाकी सारे रोल्स भी बना के तैयार कर लिए हैं। ये देखने में कितने बढ़िया और ज़बरदस्त लग रहे हैं। बहुत ही बढ़िया रोल बनके तैयार हुए हैं। अब हम करेंगे अपनी अगली तैयारी। इसके बाद मैंने गैस पर एक कढ़ाई रखी है। कढ़ाई को अच्छे से गर्म हो जाने देना है। जब कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाएगी तब हम इसमें दो चम्मच के करीब ऑयल डालेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने देना है। तो ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे। मैंने इसमें दो तेज़पत्ता, दो दालचीनी और दो काली मिर्च और एक जायफल डाला है। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक चम्मच के करीब जीरा डाला है और इसके बाद मैंने यहाँ पर एक पिंच के करीब अजवाइन डाली है। अब हम इसमें लहसुन प्याज के पेस्ट को चम्मच की हेल्प से डालेंगे। आपको डायरेक्ट नहीं डालना है, चम्मच की हेल्प से यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा करके इसे डालते जाएँगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमने बाकी सारे पेस्ट को भी डाल दिया है। अब हम इसे चम्मच की हेल्प से लगातार चलाते रहेंगे जिससे ये जब तक अच्छे से ऑयल में मिक्स ना हो जाए। प्याज को हम तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से अच्छे से कच्चापन नहीं चला जाता। इसे हमें तब तक भूनना है जब तक इसमें बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आ जाता। इसका मतलब यहाँ पर हमारी प्याज बढ़िया तरीके से पक चुकी है। तो ये देखिए प्याज का जो है बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैंने यहाँ पर सबसे पहले वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाली है। इसके बाद मैंने यहाँ पर दो चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर डाली है। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, ये खाने में ज़्यादा तीखी नहीं होती है, आप चाहें तो नॉर्मल वाली भी डाल सकते हो। इसके बाद मैंने यहाँ पर दो चम्मच के करीब धनिया पाउडर डाला है और इसके बाद एक चम्मच एवरेस्ट मसाला डाला है और एक चम्मच यहाँ पर मैंने गरम मसाला डाला है। इन दोनों से ही बढ़िया टेस्ट आता है। अब हम सभी मसालों को अच्छे से चम्मच से मिक्स कर लेंगे। सारे मसालों को अच्छे से ऑयल में मिला लेना है। तो ये देखिए सारे मसाले अच्छे से आपस में मिक्स हो चुके हैं। लगातार आपको चलाते रहना है जिससे मसाला बिल्कुल भी कढ़ाई में चिपके नहीं। इसके बाद हमने जो टमाटर की प्योरी बना के तैयार की थी उसे अब हम इसमें डालेंगे और बढ़िया तरीके से हम इसे मसाले में मिक्स करेंगे जिससे आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए इसी तरीके से आपको भी अच्छे से मिला लेना है। बढ़िया तरीके से ये आपस में अच्छे से मिक्स हो चुकी है।
इसको दो मिनट तक अच्छे से पकाने पर देखिए बढ़िया तरीके से इसमें अच्छे से ऑयल रिलीज़ हो चुका है। अब हम इसमें एक गिलास के करीब जितना पानी डालेंगे और चम्मच की हेल्प से अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर स्टील की एक जाली ली है, इसे हम कढ़ाई के ऊपर अच्छे से ढक देंगे। इस स्टील की जाली को मैंने ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब हमने जो रोल तैयार करके रखे थे उसे हम एक एक करके इस जाली पे रख देंगे। इसे हम थोड़ा दूर दूर रखेंगे जिससे इन्हें स्टीम होने में आसानी हो और ये आपस में बिल्कुल भी चिपके नहीं। हमने इस जाली में ऑयल इसलिए लगाया है जिससे ये रोल इसमें बिल्कुल भी चिपके नहीं, बहुत ही आसानी से ये स्टीम होके निकल जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमने सारे रोल रख दिए हैं। अब हम इसमें एक ढक्कन से अच्छे से ढक देंगे। यहाँ पर आपको एक ऐसा ढक्कन लेना है जिसे अच्छे से पूरी तरीके से कवर हो जाए। इन रोल्स को आपको पाँच से दस मिनट तक लिए अच्छे से स्टीम कर लेना है। अब हम इसका ढक्कन हटाएंगे और चेक करेंगे कि ये सारे रोल्स अच्छे से स्टीम हो चुके हैं या नहीं। तो देखिए सारे रोल्स बढ़िया तरीके से स्टीम हो चुके हैं, ये अंदर से पक चुके हैं। अगर ये अंदर से अच्छे से नहीं पके हो तो आप इन्हें थोड़ी देर के लिए और अच्छे से स्टीम कर सकते हो। इस स्टील की जाली को अब हम एक संची की हेल्प से अच्छे से हटा लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर जो हमारा मसाला है बिल्कुल भी चिपका नहीं है क्योंकि हमने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया था, इसलिए ये मसाला भी अच्छे से पक चुका है। बढ़िया तरीके से इसमें जो भुनने की खुशबू है वो आने लगी है। अब हम इसमें धीरे-धीरे करके पानी ऐड करेंगे। दोस्तों मैंने यहाँ पर दो ग्लास की जितना पानी डाला है, आपको यहाँ पर जितना रसा चाहिए आप उतना पानी डाल सकते हो। मैं यहाँ पर थोड़ी ग्रेवी वाली सब्जी बना रही हूँ, यहाँ पर मैं थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल रही हूँ, आप यहाँ पर चाहे तो कम पानी भी डाल सकते हो। अब हम एक एक करके इसमें स्टीम करे हुए रोल डालेंगे। इन सारे ही रोल्स को हमने बढ़िया तरीके से स्टीम कर लिया था तो ये पक चुके हैं, इसलिए अब हमें इन्हें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। इन्हें हम हल्का सा उबाल आने तक ही पकाएंगे, इनको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच के जितना स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और यहाँ पर आप नमक अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हो। और नमक को हम बढ़िया तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्जी में, जिसे अच्छे से आपस में घुल मिल जाए। और इसके बाद हम इसमें अच्छे से ढक्कन ढककर इसे पाँच मिनट के लिए उबाल आने तक अच्छे से पका लेंगे। तो दोस्तों पाँच मिनट हो चुके हैं, अब हम इसका ढक्कन हटा के देखेंगे। तो देखिए सब्जी में बढ़िया तरीके से उबाल आ चुका है और सब्जी है जो बढ़िया तरीके से पक चुकी है। हमें इसको ज़्यादा कुक नहीं करना है। और सबसे आखिरी में हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया से ना सब्जी का स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। वैसे तो हमने हरा धनिया टमाटर की प्योरी में भी डाल दिया था, लेकिन आप चाहें आखिरी में भी डालना चाहें तो डाल सकते हो। तो ये देखिए इन सारे रोल्स के अंदर तक अच्छे से मसाला भर चुका है और ये देखने में कितने बढ़िया लग रहे हैं और ये फूल कर और अच्छे से डबल साइज़ के हो गए हैं। अब हम इस सब्जी को एक अलग कटोरी में सर्व करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी बेसन आलू की बहुत ही बढ़िया चटाकेदार सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। आप भी इसे अपने घर पर एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको ये हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।